पुलिस के लाइनअप की कल्पना करें जहाँ दस गवाहों को एक बैंक लुटेरे की पहचान करने के लिए कहा जाता है, जिन्होंने उसे अपराध स्थल से भागते देखा था। यदि उनमें से छह लोग एक ही व्यक्ति को चुनते हैं तो अधिक संभावना है कि वही असली अपराधी है। पर यदि सभी दस लोग एक ही को चुनते हैं तो लगेगा कि केस बिल्कुल पक्का है, लेकिन आप गलत हो सकते हैं। हम में से अधिकांश को ये काफ़ी अजीब लगेगा। आखिरकार हमारा अधिकांश समाज बहुमत के वोट और आम सहमति पर विश्वास रखता है। चाहे वो राजनीति, व्यवसाय या मनोरंजन हो तो ये सोचना सहज है कि अधिक आम सहमति अच्छी चीज़ है और कुछ हद तक आमतौर पर ऐसा ही होता है। लेकिन कभी-कभी आप संपूर्ण समझौते के और करीब जाते हैं तो परिणाम कम विश्वसनीय हो जाता है। इसे मतैक्यता का विरोधाभास कहते हैं। इस विरोधाभास को समझने की कुंजी है, आप जिस स्थिति का सामना कर रहे हैं उसकी अनिश्चितता के समग्र स्तर पर विचार करना। उदाहरण के लिए यदि हम गवाहों से इस लाइनअप में सेब को पहचानने के लिए कहते हैं तो भी फैसला सर्वसम्मत ही होता है, पर जहाँ हमें प्राकृतिक भिन्नता की अपेक्षा होती है, वहाँ हमें भिन्न वितरण भी अपेक्षित होना चाहिए। यदि आप सिक्के को सौ बार उछालते हैं तो आप अपेक्षा करेंगे कि उसके चित होने की संभावना पचास प्रतिशत है। पर यदि शत प्रतिशत बार चित आने लगता है तो आपको शक होता है कि कहीं कुछ गड़बड़ है, आपके उछालने में नहीं बल्कि खुद सिक्के में। बेशक संदिग्ध की पहचान करना सिक्के उछालने की तरह बेतरतीब नहीं होता, लेकिन वो सेबों और केलों को पहचानने जितना आसान भी नहीं होता। वास्तव में उन्नीस सौ चौरानवे में एक अध्ययन में पाया गया कि 48 प्रतिशत गवाह लाइनअप में से गलत व्यक्ति को चुनते हैं, तब भी जब कईयों को अपने चुनाव पर विश्वास होता है। थोड़ी देर देखने पर आधारित याददाश्त अविश्वसनीय हो सकती है और हम अक्सर अपनी सटीकता पर अधिक महत्व देते हैं। ये जानते हुए सर्वसम्मति वाली पहचान निश्चित अपराध बोध की तरह कम और प्रणालीगत गलती या लाइनअप में पक्षपात की तरह अधिक लगने लगती है। और प्रणालीगत गलतियाँ केवल मानवीय फैसले में प्रकट नहीं होती हैं। उन्नीस सौ तिरानवे और 2008 के बीच सारे यूरोप में अनेकों अपराध स्थलों में एक ही महिला का डीएनए मिला, जिससे हर अपराध में फैंटम ऑफ हील ब्राउन नामक हत्यारे के होने की पुष्टि हुई। पर डीएनए प्रमाण इतना सुसंगत इसलिए था क्योंकि वो गलत था। बाद में पता चला कि डीएनए नमूने के लिए प्रयुक्त रुई के सभी फाहे स्वैब फैक्ट्री में काम करने वाली एक महिला द्वारा संदूषित किए गए थे।
कभी-कभी जानबूझकर की गई धोखाधड़ी प्रणालीगत गलतियों का कारण होती है, जैसे 2002 में सद्दाम हुसैन द्वारा आयोजित राष्ट्रपति के लिए जनमत संग्रह, जिसमें दावा किया गया कि 100 प्रतिशत मतदाताओं ने मतदान किया और सभी ने सात साल की अवधि बढ़ाने के लिए पक्ष में वोट दिया था। इस दृष्टिकोण से देखें तो मैत्यकता का विरोधाभास वास्तव में इतना विरोधाभासी नहीं है। सर्वसम्मति से समझौता अब भी सैद्धांतिक रूप से आदर्श होता है, खास तौर से उन मामलों में जहां आप भिन्नता और अनिश्चितता की अधिक आशा नहीं रखते हैं, लेकिन वास्तव में इसे उन स्थितियों में प्राप्त करना जहां पूर्ण समझौता अत्यंत असंभव होता है, वहां उसके हासिल होने पर समझ जाना चाहिए कि शायद प्रणाली अज्ञात कारक से प्रभावित है। हालांकि हम सद्भाव और आम सहमति की कोशिश कर सकते हैं, कई स्थितियों में गलती और असहमति की सहज रूप से आशा करनी चाहिए, और यदि कोई उत्तम परिणाम सच्चा नहीं लगता तो शायद वो सच्चा नहीं है। सीखते रहना चाहते हैं। अपनी जिज्ञासा शांत करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।